नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel epic study में। वीडियो में देखिए आज अपन कवर करेंगे राजस्थानी भाषा एवं साहित्य के देखिए प्रमुख पचास क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे इसके अंदर, जो कि रिट मुख्य परीक्षा और RPSC2ndgrade के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहेगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, RPSC2ndgrade के अभ्यर्थियों के लिए ये शानदार मौका है। इसके अंदर देखिए ये वैकेंसी दोबारा दो तीन साल तक नहीं आने वाली, तो ये दस पंद्रह दिन दोस्तों आप समय दीजिए। जो भी भाई जॉब करते हैं प्राइवेट या आप किसी अन्य सरकारी जॉब में लगे हुए हैं तो ये आप छुट्टी ले लीजिए और दस पंद्रह दिन देखिए दोस्तों रेगुलर समय सारणी बना के आपको अवश्य सफलता मिलेगी। और हमारे चैनल पर रेगुलर दोस्तों जो टेस्ट पेपर आ रहे हैं इनमें से काफ़ी क्वेश्चन बनेंगे, आप ज़रूर से इनको लगाइए। तो शुरू कर लेते हैं, ज़्यादा समय नहीं लेते हुए। देखिए पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हाला झालारी कुंडलिया के कृति के रचनाकार कौन है? तो देखिए इसका हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर ईश्वरदास बारहठ जी है के रचनाकार हाला झालारी कुंडलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मारवाड़ मुरलिस के लेखक कौन है? ये रामावतार अग्रवाल है दोस्तों, इसके बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, साहित्य रचनाकार उनका गलत युग्म को चयन करना है इसके अंदर। वीर सतसई देखिए सूर्यमल मिश्रण द्वारा लिखी गई। और देखिए एकलिंग महात्म्य में ये कान्यावास द्वारा लिखी गई दोस्तों, इसके अंदर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चेतावनी चूटकिया केसरी सिंह बारहठ और ढोला मारूरा दुआ कवि कलोल द्वारा लिखी गई रचना है। अगला देखिए फोर्थ नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए वेद उल्लेख वा-, वाली प्रथम राजस्थानी रचना ये भरत भाबुली रास की है। और वाचनिका से लिखा प्रथम रचना अचलदास खींची है ये। और देखिए राजस्थानी भाषा का सबसे पहला उपन्यास कनक सुंदर है। और राजस्थानी देखिए राजस्थानी का प्रथम नाटक विश्रांत प्रवासी नहीं है दोस्तों इसके अंदर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए राजस्थानी का प्रथम नाटक देखिए कौन सा था? केसर विलास शिवचंद्र भारतीय द्वारा लिखा गया था। और राजस्थानी की प्रथम कहानी कौन सी थी? कहानी देखिए विश्रांत पारवासी जो कि शिवचंद्र भारतीय द्वारा ही लिखी गई थी। डेट भी अक्सर पूछ ली जाती है तो उन्नीस सौ के अंदर देखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं फाइव नंबर, कौन सा डॉक्टर दशरथ शर्मा द्वारा ग्रंथ रचित नहीं है दोस्तों? तो दशरथ शर्मा द्वारा कौन सा रचित नहीं है इसके अंदर? तो ये विरहिदी छत्री द्वारा ये नहीं। और बाकी देखिए Rajasthan through the ages, lecture on Rajput history and culture, early Chauhan dynasty, ये सभी क्या है दशरथ शर्मा के रचना है दोस्तों। आगे देखिए जो विरहिद चहतरी है दोस्तों ये दूसरा आड़ा की लिखित रचना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, किस भाषा को राजस्थानी भाषा का उद्भव हुआ दोस्तों? किस भाषा से राजस्थानी भाषा का उद्भव हुआ था?
ये सरोजनी अपभ्रंश के द्वारा, देखिए सरोजनी अपभ्रंश के द्वारा हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थानी भाषा साहित्य या संस्कृति अकादमी के संबंध सत्य कथन कौन सा है इसमें? सत्य कथन का चयन करना है। तो देखिए अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी बीकानेर में हुई, इज करेक्ट आंसर. अगला देखिए, अकादमी राजस्थानी भाषा के साहित्य में विकास हेतु समर्पित संस्थान है। हाँ ये भी सही है दोस्तों इसके अंदर। और अकादमी द्वारा प्रकाशित पत्रिका जागती जोत है, ये भी करेक्ट है। और देखिए अकादमी द्वारा प्रदान किया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? सूर्यमल मिश्रण शिखर, ये पुरस्कार दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखिए, राग कल्पद्रुम किसकी रचयिता है? ये कृष्णानंद कृष्णानंद व्यास द्वारा रचित है ये। अगला देखिए नौ नंबर, निम्न में से कौन सा कृत सूर्यमल मिश्रण द्वारा रचित है? तो देखिए वंश भास्कर, राम रंजाट और छंद मयूख, ये सभी लिखे हुए हैं दोस्तों सूर्यमल मिश्रण द्वारा। देखिए वंश भास्कर और वीर सतसई इनकी प्रसिद्ध कृतियाँ है। ओम राम रंजाट और बल बलवेद विलास और छंद मयूख और धातु रूपावली और सती रासो मिश्रण, ये प्रमुख रूप से इनकी अन्य रचनाएं हैं दोस्तों, याद रखिएगा। और वंश भास्कर का ऐतिहासिक काव्य रचना है वीर सतसई अठारह सौ सत्तावन की घटनाओं पर प्रकाश डालती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, किस रम्मत कलाकार को महात्मा गांधी को स्वतंत्र भावनी पुस्तक भेंट की दोस्तों? तो ये तेज कवि जैसलमेरी बी इसका करेक्ट आंसर। अगला देखिए, कवि किस लेखक को कानून की माता या के नाम से पुकारते थे? ये मुंशी देव प्रसाद को, जो कि लेखक को कानून की माता के नाम से पुकारते थे। अगला देखिए क्वेश्चन तेरह नंबर, किस साहित्यकार को उनके काव्य संकलन पग फेरों पर केंद्रित साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? तो पग फेरा किसकी है दोस्तों? ये मणि मधुकर की है, ए इसका करेक्ट आंसर। अगला देखिए, मणि मधुकर को उनके काव्य संकलन पग फेरों पर केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला दोस्तों। चौदह नंबर देखिए, वेद कसर और तथा पूजा पद्धति पुस्तकों की रचनाकार किसने की दोस्तों? जो पुस्तकें दी है ये इनके रचनाकार है जोरावर सिंह।
देखिए व्याख्या, महाराजा जोरावर सिंह चौबीस फरवरी को सत्रह सौ छिहत्तर बीकानेर के सिंहासन पर बैठे। उनके बनाए गए दो संस्कृत ग्रंथ वेद का सार और पूजा पद्धति बीकानेर पुस्तकालय में संग है दोस्तों। ये आगे देखिए, राजस्थान की कुप्रथाओं पर कटाक्ष करती जो कौन सी बुक है, चश्मा ओडन के लेखक कौन है? तो ये शांता गांधी है दोस्तों, इसका ए इसका करेक्ट आंसर। राजस्थानी भाषा के छंदों के आधार पर रचित पिंगल शिरोमणि ग्रंथ के रचयिता कौन है? पिंगल शिरोमणि ग्रंथ के रचयिता ये कुशल लाभ, इसके राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए दोस्तों, फर्मा फरदा टू द पीपुल्स किस लेखिका की जीवनी है? तो ए इसका देखिए राइट आंसर हो जाएगा लक्ष्मी कुमारी चूड़ावत। देखिए यह एक विदेशी महिला जो कि कौन, फ्रांसीसी टेफ्ट ने पर फर्मा फरदा टू पीपुल्स के नाम से एक लक्ष्मी कुमारी चूड़ावत की जीवनी लिखी दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए अठारह नंबर, जमीन रोगणी कुणी एवं मिंजर पुस्तकों के लेखक रचयिता कौन है दोस्तों ये? तो राजस्थान के सुप्रसिद्ध कन्हैयालाल सेठिया हैं। और देखिए इनकी अन्य कौन सी कृतियाँ है, देखिए इनका देखिए सर्वप्रथम ये देखिए राजस्थानी भाषा के प्रसिद्ध कवि रहे उन्नीस सौ ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर ग्यारह नवंबर दो हज़ार आठ तक। जन्म इनका चूरू जिले के सुजानगढ़ शहर में हुआ था। और देखिए इनकी प्रमुख कृतियाँ रमणिया, रमणिया रा सोठा और गलगचिया, मिंजर, ककूं और दे लीलटास, ये प्रसिद्ध है दोस्तों काफ़ी। और देखिए धर ऊँचा और धर मंजला और मायडरो हेलो और देखिए शब्द सतवाणी और दे अघिरी कला हीट और देखिए ककलो कोडरो और देखिए लिकल कोलियो और देखिए हेमाणी, ये प्रमुख रूप से। और आपको देखिए दो हज़ार चार में पद्मश्री और साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। और उन्नीस सौ अट्ठासी के अंदर इन्हें दोस्तों ज्ञान पीठ के मूर्ति देवी साहित्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। अगला देखिए वीर मायण का रचनाकार कौन है दोस्तों? वीर मायण का रचनाकार ये बादर डाड़ी रचयिता है इसके। देखिए व्याख्या, बादर डाड़ी ने काव्य में खेड़ और रावल मल्लीनाथ जी और उनके भतीजे कौन गोगादे द्वारा किए गए युद्धों का विवरण दिया है इसके अंदर बादर डाड़ी ने। और देखिए यह रचना काफ़ी लंबे समय तक सुसनिष्ठ काव्य के रूप में रही। महाराजा मान सिंह के काल में यह उनके आश्रित कवि कौन बुद्धि जी आसिया ने।
इस काव्य को प्रथम बार संकलन पर कर और महाराज के पूर्वज वीरमदेव के नाम पर इसका नाम क्या कर दिया, वीरमायण। और इससे पहले ये बादर दाढ़ी की निशानियाँ कहलाती थी दोस्तों। इम्पोर्टेंट हो जाता है ये। अगला देखिए क्वेश्चन बीस नंबर, कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए इसके अंदर ए नंबर सुमेलित नहीं है, बोल भारमली याद यादवेंद्र शर्मा द्वारा। देखिए दोस्तों बोल भा बोल भारमली राजस्थानी भाषा के विख्यात साहित्यकार सत्य प्रकाश की जोशी की यह रचना है, जिसके लिए उन्हें 1977 में राजस्थानी भाषा साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। इसकी है बोल भारमली सत्य प्रकाश जोशी की। अगला देखिए इक्कीस नंबर, पात्री फुलवारी, ये लेखक कौन है दोस्तों? तो विजय नाथ देता है दोस्तों ये। अगला देखिए मुनियारी ख्यात के विषय क्या है दोस्तों? देखिए प्रेम विनोद नामक ग्रंथ किसकी रचना है दोस्तों? तो ये चंद्र कुमारी की है प्रमुख रचना। अगला देखिए शिशुपाल वद्धम का नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? ये महाकवि माघ है दोस्तों। अगला देखिए धावड़ी किस जिले की एक बोली है? तो ये उदयपुर की प्रमुख बोली है दोस्तों धावड़ी। अगला देखिए पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? तो ये जय नायक है दोस्तों। और चंद्र बरदाई द्वारा कौन से लिखी थी? पृथ्वीराज रासो। अगला देखिए पृथ्वीराज राठौड़ पीथल को डिंगल के हेरोस की उपमा दी है किसने? केसी टोरी ने दी है दोस्तों। राजस्थानी भाषा के साहित्यकार दोस्तों ये रहे। देखिए अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, निम्न में से कौन सा विद्वान है जो राजस्थानी भाषा बोलियों संबंधित कार्य के लिए नहीं जाने जाते? तो ये दोस्तों ए इसका हो जाएगा नोम चॉम्स्की। अगला देखिए उनतीस नंबर, कंतरे गिर किम आविया और तेहारो गणत्रास लेंगे मुझ लुली कीजिए बेरी रो न विश्वास। तो ये दोस्तों दोहा किस किसका है प्रमुख रूप से? प्रोनाउंस सही से नहीं हुआ मगर आप कोऑपरेट जरूर कीजिए। देखिए तो ये प्रमुख रूप से सूर्यमल मिश्रण का है। अगला देखिए दोस्तों तीस नंबर, निम्न में से कौन जयपुर और जोधपुर की स्थापना तिथि बताता है? इसके अंदर देखिए बांकीदास ख्यात बताती है, जो कि जयपुर जोधपुर की तिथि। देखिए बांकीदास ख्यात द्वारा रचित 2000 बातों के संग्रह वाली यह ख्यात तत्कालीन समाज की वेशभूषा, आभूषण और रीति रिवाज के बारे में वृहत जानकारी से अवगत कराती है। अगला देखिए राजस्थान की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो ये देखिए जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने किया था सर्वप्रथम। जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन राजस्थानी बोलियां का सर्वप्रथम 1907 से और 8 के मध्य देखिए भारतीय भाषा विषय के कोष में लिया और देख कोष किया। और देखिए बोलियों का प्रथम वर्णनात्मक दिग्गजन 1912 में सर जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन नामक विद्वान ने अपने ग्रंथ कौन से लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के अंदर 11 खंड और 20 भाग में किया। और उन्होंने देखिए इस ग्रंथ के नौवें खंड में दूसरे भाग में सर्वप्रथम राजस्थानी स्वतंत्र भाषा के रूप में वैज्ञानिक विश्लेषण प्रस्तुत किया। सर्वप्रथम दोस्तों ये 1907 के अंदर देखिए जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन को जाता है राजस्थानी। अगला देखिए बत्तीस नंबर, कौन सा ग्रंथ सूर्य मल मिश्रण द्वारा रचित है दोस्तों? कौन सा ग्रंथ? ये सभी मिले थे उपयुक्त सभी। देखिए इनके जो प्रमुख ग्रंथ वंश भास्कर, वीर सतसई उनकी प्रसिद्ध कृतियाँ है, और राम रंजाट और बलवद विलास और देखिए छंद मयूख और धातु रूपावली और सतीरो मिश्रण अन्य इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। और देखिए वीर सतसई की अठारह सौ सत्तावन की घटनाओं को भी संदर्भित किया है दोस्तों इन्होंने। ये अठारह सौ सत्तावन के समकालीन थे। अगला देखिए तैंतीस नंबर, किस भाषा को विस्तृत क्षेत्र प्रसारित पश्चिमी राजस्थान के प्रमुख बोली के रूप में वर्गीकृत किया और देसी वक्ताओं द्वारा भाषण के एक सामान्य रूप से लिखा गया जो कि संपूर्ण देश में फैले हुए पाए जाते हैं। ये दोस्तों संपूर्ण देश में देखिए मारवाड़ी है। चौंतीस नंबर देखिए, किस रचना में बीकानेर के महाराजा रतन सिंह 1836 द्वारा अपने सामंतों को कन्यावध रोकने के लिए प्रतिज्ञा करवाने का वर्णन जो कि बड़ा महत्वपूर्ण है दोस्तों। यह दयालदास री ख्यात के अंदर है। निम्न में से कौन सा एक उपन्यास राघव राघव द्वारा लिखित नहीं है?
तो ये दोस्तों इनके द्वारा मिट्टी के कलंक ये रचित नहीं है, बाकी सीधा साधा रास्ता, मुर्दों का टीला, कब तक पुकारूं, ये प्रमुख इनकी रचना है। देखिए सीधा साधा रास्ता प्रसिद्ध साहित्यकार, कहानीकार, उपन्यास। और देखिए राग रागियों को जो सामाजिक उपन्यास है दोस्तों ये। और जो मिट्टी का कलंक किसके द्वारा रचित है? यादवेंद्र चंद्र शर्मा द्वारा। अगला देखिए फटका जंजाल शीर्ष नाटक के लेखक कौन है? तो ये दोस्तों इसके हैं शिवचंद्र भारतीया। देखिए शिवचंद्र भारतीय आधुनिक उपन्यास के साहित्यकार के प्रवर्तक रहे और इन्होंने देखिए उपन्यास कनक सुंदर को आधुनिक राजस्थानी उपन्यास साहित्य का प्रथम उपन्यास माना है। इन्होंने राजस्थानी के संबंधित नौ ग्रंथों की रचना की है। राजस्थानी नाटक की रचना का भी इन्होंने सूत्रपात किया था दोस्तों। प्रसिद्ध नाटक केसर विलास इनकी प्रथम नाटक है दोस्तों इनका। और देखिए बुढ़ापा की सगाई एवं फटका जंजाल ये सभी राजस्थान के भारतेंदु का माने जाते हैं दोस्तों। अगला देखिए मुंडिया लिपि अक्षरों के आविष्कारकर्ता किसने माना जाता है? ये टोडरमल को माना जाता है इसके अंदर। देखिए व्याख्या महाजनी लिपि तथा वाणी के वाटी लिपि में बिना मात्रा वाले महाजनी शब्द मोड़ कर लिखे जाते थे, इसलिए इसलिए इन्हें मुंडिया अक्षर कहा गया। और देखिए इन मुंडिया अक्षरों को आविष्कार मुगल सम्राट के अर्थ सचिव कौन, क्योंकि टोडरमल थे, उनके द्वारा इनको रचना की। अगला देखिए यह इंडो आर्यन भाषा के परिवार की राजस्थानी भाषा है और राजस्थान के जो चूरू, झुंझुनू, सीकर जिलों में तीस लाख लोगों द्वारा बोली जाती है। और इसके अंदर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? नो डाउट शेखावाटी और तो इसका करेक्ट आंसर। गोडवाड़ी बोली किस क्षेत्र की है दोस्तों? ये सिरोही की बोली है। अगला देखिए निम्नलिखित से कौन सा पिंगल की विशेषता नहीं है? देखिए इसको विकास गुजरी अपभ्रंश से हुआ है दोस्तों, इसका विकास गुजरी अपभ्रंश से हुआ है। देखिए ब्रजभाषा, ब्रजभाषा का जो पूर्वी राजस्थानी साहित्य का रूप पिंगल है और अधिकांश साहित्य जो कि भाट जाति कवियों द्वारा लिखित है। और देखिए इसके मुख्य प्रमुख रूप से पृथ्वीराज रासो, रतन रासो, विजयपाल रासो और कुमार रासो, वंश भास्कर इत्यादि है जो कि पिंगल भाषा के।
अगला देखिए दोस्तों इकतालीस नंबर, किस कवि ने कहा कि आयो अंग्रेज मुल्क के ऊपर शीर्षक गीत लिखा और राजाओं को अंग्रेजों के खिलाफ ललकार था दोस्तों ये? ये बांकीदास, डी इसका करेक्ट आंसर। देखिए इस गीत का शीर्षक लिखने वाले बांकीदास थे और जोधपुर के महाराजा मान सिंह राठौड़ के दरबारी कवि थे ये। और बांकीदास री ख्यात जोधपुर के राठौड़ के साथ अन्य वंशों को भी इतिहास इसके अंदर मिलता है। यह मारवाड़ी भाषा डिंगल भाषा के राज, राजस्थानी गद्य में लिखी गई है और जोधपुर राज्य की ख्यात भी कहा जाता है इसे। बांकीदास आयो अंग्रेज मुल्क के ऊपर शीर्ष राजपूत राजाओं अंग्रेजों के खिलाफ क्या थी? ललकार थी। बयालीस नंबर देखें, निम्न से कौन सी मारवाड़ी की बोली या उपबोली नहीं है? कौन सी मारवाड़ी की बोली या उपबोली नहीं है दोस्तों इसके अंदर? नागरचौल नहीं है। देखिए नागरचौल ढूंढाड़ी की उपबोली है। नागरचौल सवाई माधोपुर की जो पश्चिमी भाग है उस टोंक जिले के दक्षिणी पूर्वी भाग में बोली जाने वाली भाषा है ये। अगला देखिए फोर्टी थ्री, निम्न में से कौन सा राजस्थानी केसरी सिंह बारहठ की नहीं है रचना? चेतावनी रा चूंट क्या है? प्रताप चरित्र है और देखिए रूठी रानी है। बाकी ये प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र ही हीरालाल की है, उनकी आत्मकथा है दोस्तों, हीरालाल शास्त्री की आत्मकथा है ये। अगला देखिए फोर्टी फोर, निम्न में से किस राज शासक द्वारा नेह तरंग द्वारा रचित है दोस्तों? ये नेह तरंग रचित है, तो ये राव बुद्ध सिंह द्वारा है ये, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। अगला देखिए वेली किशन रुक्मणी री छंद राव जयसिरो इन दो डिंगलों में लिखी पुस्तकों को संपादित करने वाले वाचन वाचनिका राठौड़ रतन महेश दोसतारी खड़िया और देखिए जग्गारी कही, यह प्रमुख रूप से प्रथम बार प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है? ये टेसीटोरी को जाता है। अगला देखिए निम्न में से किस ग्रंथ को उन्नीसवां पुराण या पांचवा वेद कहा जाता है? वे देखिए वेद कितने हैं? चार और अठारह पुराण। इसके अंदर देखिए जो उन्नीसवां पुराण और आठ पांचवा वेद किसे माना है ये दोस्तों? ये वेली कृष्ण रुक्मणी ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए दुरसा आड़ा ने वेली कृष्ण रुक्मणी री ग्रंथ पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण कहा जाता है दोस्तों। दुरसा आड़ा द्वारा रचित है ये वेली कृष्ण रुक्मणी री। अगला देखिए राजस्थानी भाषा का प्रथम लोकप्रिय फिल्म कौन सी थी?
ये बाबोसारी लाडली थी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए राजस्थानी प्रमुख लोकप्रिय फिल्म बाबोसारी लाडली उन्नीस सौ इकसठ के अंदर बनी। और राजस्थान की पहली फिल्म कौन सी है? नजराना। प्रथम राजस्थानी बाल फिल्म डूंगर रो भेद उन्नीस सौ पचासी में। और प्रथम राजस्थानी रंगीन फिल्म लाज राखो रानी सती उन्नीस सौ छिहत्तर में। और देखिए प्रथम राजस्थानी रजत जयंती फिल्म मारी प्यारी चनना रूप से, यानी ये पचास फिल्म बनी थी तब। देखिए रजत क्रांति पच्चीसवीं फिल्म थी ये मारी चनना। अगला देखिए डॉक्टर एल टेसिटोरी संबंधित है, तो ये चारण साहित्य से संबंधित है। अगला देखिए उनचास नंबर, इनमें से कौन सा युग्म सही नहीं है? इसके अंदर देखिए history of famines in Rajasthan, इसके रचनाकार गोपीनाथ नहीं है, इनके देखिए ओपी कुशवाहा है और बाकी सभी सुमेलित है। The last Maharana a biography of Sawai Man Singh second of Jaipur, ये क्विन क्विंटिन क्रिवी की है। और ओरिजिनल राजपूत ये जे एन आसोपा की है। और देखिए हिस्ट्री ऑफ चाहमांस ये आर बी सिंह की है। तो हिस्ट्री ऑफ फेमिन्स के रचनाकार कौन है दोस्तों? ओपी कुशवाहा है। पचास नंबर देखिए लच देखिए निम्न से रचनाकार लक्ष्मी कुमारी चूड़ावत की नहीं है, तो ये प्रसिद्ध कलाकार है दोस्तों, इनका क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी बनता है। तो दो बीनणी, एक बीनणी और दो बींद, ये प्रमुख इसके रचनाकार। बाकी बाकी देखिए अन्य ऑप्शन बागो भारमली और मुमल ये प्रमुख, और चकरेरी चकवा खैरे चकवा बात ये प्रमुख रूप से लक्ष्मी कुमारी चूड़ावत की रचना है। बाकी एक बीनणी दो बींद ये किसकी रचनाकार है दोस्तों? नथमल श्री नथमल जोशी।